बिस्मिल्यार्मानिर्हिम असलामलेकूम तो कैसे हैं आप लोग इंशालला केरियास से होंगे मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक लगे करम से तो आज आप बहुत ही मज़े मज़े के टेप्स लेकर के आ गई हूँ वीडियो को फुल वॉच करने के बाद ही आप समझ पाएंगे कि कितने ही मज़े मज़े के टेप्स है आज मेरे इस वीडियो में तो प्लीज वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा तो चली टेप्स जो है ना वह स्टार्ट करते हैं और तहे दिल से आप लोगों का स्वागत करती हूँ और आप लोगों की खिद्बत में मैं हमेशा हाजिर होती हूँ और आज भी हाजिर हो गई हूँ और इंशाला यही दूआ करती हूँ कि आप लोग भी अगर यूचूब में है ना तो इंशाला इंशाला आप लोगों को भ और अच्छे राह में चलने की तोफिक अदर फरś में आमिन्स अनेंक रहांनए हाने राह में चलने की तोफिक अधर फर्माएं और अगर आप डेली नमास पढ़ेंगे ना तो इनिशा expectalिक आप오ters श्रूरूर कामैय पें चांकर आपकार कोई है तो बॉटल को क्या कीजेगा ना कि रात में इसे डीपर पे रख दे जी हाँ इसे डीप फ्रेज पे रात पे रख दे ताकि पूरा बरव जम जाए बॉटल में और उसे यहां हम लोग डोर के साइट में अगर सेट कर देंगे ना तो आप देखेंगे कि यह बहुत ही अच्छा हो जाएगा क्योंकि यह जो जिसमें जो बरव जम गया है ना तो इसके वज़े से आपका जो डोर वाला साइट का जो भी सामान है ना कोई भी हम लोग जैसे के यह रखते हैं या फिर घी या कुछ इस तरह की अगर रखते हैं ना सामान तो वह एकदम भी खराब नहीं होग तो चलिए नेक्स टिप की तरफ चलते हैं टिप नमबर टू आज का हमारा यह है कि यह भी दिखिए इस तरीके के ना बरव जम जाते हैं हमारे फ्रेजर में तो इसे हम लोग क्या करेंगे ना बहुत आसानी से यह निकलता भी नहीं है इसे निकालने के लिए हम लोगों को आफ करना होता है पर यह अभी गर्मियों में पॉसिबल नहीं होता विकास फ्रेज ओफ करेंगे तो सारा समान खराब हो जाएगा और पानी भी ठंडा नहीं होगा तो उसके लिए हम लोगों को ना एक कटोरी में नमक ले लेना है जी हां नमक ले ले लेजे और इस तरीके क अगर आप रख देंगे ना रख करके इसे बंड कर दे तो उसके बाद आप थोड़े दिर के बाद देखेंगे सारा बड़ जो है ना वह मैल्ट हो जाएगा कम से कम 15-20 मिनट में आप देखेंगे चमतकार आपके सामने रहेगा तो आप लोग भी इसे ट्राई कीजे तो टि देखेंगे इसमें लाइट है इसमें शाइन है जैसे कि धूप में शाइन और लाइट होता है ना जस्ट वैसे इसमें भी है तो धूप और शाइन और लाइट से आप जानते हो कि कीरे वगएरा जो है वो मर जाते हैं खतम हो जाते हैं तो इसलिए इस तरीके के जो पैकेट होते हैं पैकेट्स के अंदर के तरफ शाइन रखा जाता है तो जैसे धूप में शाइन है ना तो धूप जो हुआ तो हम लोग पैकेट में नहीं डाल सकते हैं बट हम लोग यह जो अलमुनियम फॉइल है ना इसे आप जस्ट इस तरीके से कर ले करने के बाद आप कोई भी चीज में अगर डाल करके रखें ना वह बहुत बहुत दिन तक आपका अच्छा रहेगा फ्रेश रहेगा चलेगा खराब बिल्कुल भी नहीं होगा तो आज यह आप समझ गये ना कि आखिर पैक प्लीज तो आज का टिप नुबर फॉर एंड लास्ट टिप यह है ना कि फ्रेश को हम लोग ज्यादा दे तक जो खोल करके रख देते ना जैसे कि कभी समझ में नहीं आता क्या बनाओ आज क्या खाना बनाना नहीं ऐसे खोल करके नहीं देखना है पहले से डिसाइड कर ले करते तो ऐसा जो है ना बिलकुल भी ना करें अमीद करती हूं कि सारा टिप्स और ट्रिक्स जो है ना आज का आप लोगों को इंशाला बहुत ही पसंद आया होगा अगर पसंद आये ना तो लाइच चेर सब्सक्राइब कीजिएगा तो फिर मिलते हैं इंशाला किसे नेक्स टिप्स और ट्रिक्स के सार तब तक के लिए अल्ला हाफिज